नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर आप लोग को जानकारी दी जा रही है कि 6000 दरोगा समेत चौहत्तर सौ भर्तियाँ होने वाली हैं। दरोगा की जो भर्ती आने वाली है 6000 सीटों पे आने वाली है और भी बहुत सारी भर्तियाँ हैं, तो कुल मिलाकर चौहत्तर सौ भर्तियाँ होंगी दरोगा समेत और 6000 दरोगा का पद होगा। अगले हफ्ते इसका विज्ञापन बिल्कुल आ जाएगा। तो यह देखिए, हिंदुस्तान जॉब्स का न्यूज़ है ये। Uttar Pradesh पुलिस में सब इंस्पेक्टर और मिनिस्ट्रियल स्टाफ के लगभग चौहत्तर सौ पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। इसमें सब इंस्पेक्टर के पदों की संख्या लगभग छः हज़ार होगी। Uttar Pradesh पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड इन पदों के लिए अगले हफ्ते विज्ञापन जारी कर सकता है। प्रदेश की मौजूदा सरकार के कार्यकाल में पुलिस में अप्रैल 2017 से लेकर अब तक एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ तिरपन पदों पर भर्ती की जा चुकी है। भर्ती बोर्ड ने इस बार सब इंस्पेक्टर के 6000 पदों के साथ स्टेनो व अकाउंटेंट समेत मिनिस्ट्रियल स्टाफ के चौदह सौ पदों पर भर्ती की तैयारी है। मतलब 6000 सब इंस्पेक्टर के और 1400 पद, यह कुल मिलाकर चौहत्तर सौ पदों पर अगले हफ्ते विज्ञापन आने वाला है। तो यह न्यूज़ है, बहुत ही धाकड़ न्यूज़ है। तो देखिए दोस्तों, UPSI का विज्ञापन आने के बाद UPSI का सिलेबस क्लियर हो जाएगा और सिलेबस के अनुसार सारा का सारा मटेरियल आप लोग को दिया जाएगा। Uttar Pradesh एसआई का पूरा का पूरा मटेरियल आप लोग ले सकते हैं और हमारा official WhatsApp number description में है, आप लोग जाकर चेक कर सकते हैं। और UPSI का संपूर्ण सारगर्भित रामबाण मटेरियल आप लोग को मिलेगा और डिस्क्रिप्शन में हमारा official WhatsApp नंबर है। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी दिया हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर ले कर सकते हैं। फेसबुक ग्रुप का भी लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप ज्वाइन कर सकते हैं। तथा अगर आप लोग को खंड शिक्षा अधिकारी का मटेरियल चाहिए तो उसके लिए भी आप हमारे official WhatsApp नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। टीजीटी पीजीटी का भी किसी भी सब्जेक्ट का मटेरियल मटेरियल चाहिए तो उसके लिए भी आप हमारे official WhatsApp नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और UPSI का संपूर्ण मटेरियल आप लोग को मिलेगा। किसी भी परीक्षा के लिए किसी भी तरह का किसी भी सब्जेक्ट का मटेरियल चाहिए तो आप संपर्क कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। टेलीग्राम ग्रुप को लिंक का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लीजिएगा। फेसबुक ग्रुप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद।